फ्रेंड्स, क्या भी आप भी आपके डॉक्यूमेंट को कहीं सेव करके रखना चाहते हैं या आपने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो निकाल करके और अपने मोबाइल में सेव करके रख ली है, लेकिन फ्रेंड्स क्या आपको पता है ये आपके डॉक्यूमेंट सेव हैं या नहीं हैं? फ्रेंड्स मान लीजिए कोई भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, आपको किसी को सेंड करना है, लेकिन कई लोगों के फ्रेंड्स क्या है मोबाइल में कैमरे की प्रॉब्लम होती है और आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ जाता है। तो फ्रेंड्स मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन जिसमें कि आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करने के बाद एक अच्छी वाली पिक में आप उन्हें रख सकते हैं और अपने मोबाइल में डॉक्यूमेंट बना करके सेव कर सकते हैं। तो चलिए आइए जानते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने सी एस स्कैनर यहाँ पर आप एक ऐसे एप्लीकेशन को ओपन किया और यहाँ पर कुछ ऐड चल रही तो मैंने इस ऐड को कट किया और यहाँ पर इसे बैक कर लिया। और अभी आप यहाँ देखेंगे तो इस एप्लीकेशन में बहुत सारी ऐड चलती रहती हैं और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है इस एप्लीकेशन का वो देखने को मिल जाता है। फ्रेंड्स इस एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं जो कि आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद इसके बारे में जान सकते हैं और कुछ तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो अभी आप यहाँ देखेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए टेक फ़ोटो का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं, सपोज़ मान लीजिए आपके पास कोई फ़ोटो है, जैसे अभी मेरा हाथ है तो इस फ़ोटो को आप यहाँ से क्लिक करेंगे और यहाँ से कोई भी पीडीएफ बनाकर आप इसे सेव करके रख सकते हैं, डॉक्यूमेंट बना करके सेव करके रख सकते हैं, जो कि काफ़ी सिक्योर होता है। अब हम यहाँ से बैक आते हैं तो यहाँ पर देखिए आप क्यूआर कोड, आप बार कोड्स भी देख सकते हैं। यहाँ पर अब कोई आपका क्यूआर कोड है यहाँ पर जो दुकान वगैरह का वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। कोई भी आपको कोई भी प्रोडक्ट में आपको करना है और यहाँ लाइनिंग वाला कोड है तो वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ से बैक आते हैं और बैक आने के बाद यहाँ पर देखिए इमेज टू पीडीएफ, आपको इमेज से पीडीएफ बनानी तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको कोई टेक्स्ट को फ़ोटो निकाल के और इसे यहाँ पर पीडीएफ में कन्वर्ट करनी है तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ऑल फाइल और हिस्ट्री वगैरह भी आप देख सकते हैं और आपको फ़ॉन्ट स्टाइल वगैरह कैसी क्या चाहिए है तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ़ॉन्ट स्टाइल भी आपको देखने को मिल जाती है। नीचे आपको कुछ सजेस्टेड किया जा रहा है तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इसकी साइज़ भी आप देख सकते हैं, आपको साइज़ कितनी रखनी है वो आप यहाँ से टाइप करके इसकी साइज़ को बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग बैक आते हैं और यहाँ पर एक थ्री लाइंस का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर थ्री लाइंस वाले ऑप्शन पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो और भी चीज़ें आपको, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं और पासवर्ड वगैरह भी जो भी आप लगना लगाना चाहते हैं, रखना चाहते हैं वो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड आज की वीडियो के अंदर दी हुई जानकारी आपकी इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो फ्रेंड्स आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यार, क्योंकि ऐप से रिलेटेड मैं आपके लिए बहुत सारी वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। तो फ्रेंड मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।